हेलो एवरीवन, आज है 24 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं टाटा टेलीसर्विस के बारे में। देखिए, टाटा टेलीसर्विस ना एक टाइम पे पेनी स्टॉक हुआ करता था। कोविड के टाइम पे अगर हम देखें 2020 में तो पेनी स्टॉक हुआ करता था और उसके बाद ऐसी तेज़ी बनी कि भैया 290 तक चला गया, इतनी बड़ी रफ्तार आई थी। लेकिन उसके बाद बहुत बड़े करेक्शन से गुजरा और अभी ना ये जो ट्रेड कर रहा है ना वो वाकई में किसी के समझ में नहीं आ रहा है। बातचीत करेंगे कि यहाँ पर हो क्या रहा है और मौके बन रहे हैं कि नहीं, फंडामेंटली के, के तौर पर ये कंपनी कैसी है। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो 82 रुपीज़ का शेयर है और एक महीने में इसने पहले गिरावट दिखाई, ठीक है, 75 पे गया और एक दिन में उछल गया ये, एक दिन में। आप देखो पूरा महीना ये गिरता रहा, 82 से 75 पे गया और एक ही दिन में पूरी कसर पूरी कर दी और तेज़ी दिखा दी इसने। एक साल का अगर आप ग्राफ देखोगे ना, एक साल का, तो पहले देखो क्या हो रहा है यहाँ पर, 135 से लगातार गिरता रहा, लगातार गिरता रहा, 53 पे आया, लगातार 5-5% की अपर सर्किट लगाई और चला गया 70 पे, फिर लगातार गिरता रहा, 50 पे आ गया, लगातार 5-5% की अपर सर्किट लगाई, 65 पे आया, कुछ टाइम बिताया, दोबारा बहुत बड़ी अपर सर्किट देखने को मिली यहाँ पर और चला गया ये 80 रुपये से भी ऊपर, फिर वापस गिरा 70 पे आया, वापस तेज़ी, वापस गिरा, वापस तेज़ी। तो यहाँ पर देखो 50 से एक अच्छा मूव तो इसने बनाया ज़रूर है, लेकिन फंडामेंटल तौर पे देखें तो कंपनी उतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। इवन अगर आप 5 साल का ग्राफ देख लो तो भैया कोविड के टाइम पे बहुत सस्ता था और मेरी खुद की बाइंग की रिकमेंडेशन थी यहाँ पर, जब ये आपको 7 रुपये पर 6 रुपये पर मिल रहा था। रीज़न मेरा सिंपल था कि भाई सुपर ऐप इनकी लॉन्च होने वाली थी और जिसको लेकर मैंने कहा था कि देखो लॉन्च जिस दिन होगी तब देखेंगे, लेकिन इस खबर के चलते ना तेज़ी आएगी और डेफिनेटली बहुत बड़ी तेज़ी आई थी। और लगातार मेरी कमेंट्री थी, अगर ये 7 पे था मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी, 8 पे था, 9 पे था, 10 पे था, 15, 20, 25, 30, 40 मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी यहाँ पर। लेकिन जैसे ही ये 250 रुपये से ऊपर निकला तब मैंने कहा था कि भैया निकल जाओ यहाँ से, क्योंकि तब इसका जो मार्केट कैप था ना वो टाटा कम्युनिकेशन से भी ज़्यादा चला गया था, तो वो किसी तौर पे तुक नहीं बनता है उसका। तो वापस इसके बाद बहुत बड़ा करेक्शन भी देखा, वापस तेज़ी आई जब सुपर ऐप की लॉन्चिंग हुई और आईपीएल वहाँ पर आया, ठीक है, क्योंकि आईपीएल में भैया टाटा स्पॉन्सर थे और इनकी सुपर ऐप लॉन्च हुई थी, जिसके चलते तेज़ी आई। लेकिन तभी मैंने कहा था कि ये जो तेज़ी है टेम्पररी है, मौका है दोबारा एग्जिट करने का, और वापस गिरा ये, और वापस अभी भी आप, आप देखो तो तेज़ी दिखा ज़रूर रहा है, लेकिन फंडामेंटल तौर पर ही मैं उतना ज़्यादा सेफ इस शेयर को नहीं मानता हूँ। यहाँ पर देखें तो इसका जो वॉल्यूम्स अगर हम देखें तो 58-59 लाख के आसपास देखने को मिल रहा है। कंपनी के बारे में देखें तो भैया सरप्राइजिंगली 100% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो according to money control user. और कंपनी के नंबर्स अगर आप देखो ना क्वार्टरली, इवन अगर आप पूरे एनुअली नंबर देखो पूरे साल के, तो ग्रोथ नहीं है, प्रॉफिट तो है ही नहीं, लॉस ही है। जितना कमा रहे उससे ज़्यादा का तो लॉस कर रहे हैं। इवन अगर हम क्वार्टरली नंबर की तरफ भी इनका फोकस करें तो यहाँ पर भी ग्रोथ नहीं है। पिछले पाँच क्वार्टर में देखो तो इनका रेवेन्यू 280 करोड़ के आसपास आके अटक ही चुका है और लॉस तो भैया ये भी है 300 करोड़, 280 300 करोड़ का लॉस देखने को मिल रहा है। जितना कमा नहीं रहे उससे ज़्यादा का, जितना रेवेन्यू नहीं है उससे ज़्यादा का तो लॉस हो रहा है यहाँ पर। और टाटा टेली सर्विस देखो, कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की बात नहीं कर रहा है। हाँ, आपको यूट्यूब पे, ट्विटर पे कई सारी ऐसी ट्वीट्स देखने को मिल जाएगी जहाँ पे लोग टाटा टेली सर्विस को रिकमेंड कर ज़रूर रहे हैं। और जहाँ तक बात करें हम शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग है, ऑलमोस्ट 74.36% की होल्डिंग कह लो। बड़े बड़े फंड हाउस में म्यूचुअल फंड के पास सिर्फ 0.05% की होल्डिंग है, डोमेस्टिक के पास कुछ भी नहीं है, एफ आई के पास 2.03% की होल्डिंग है। अगर, अगर कंपनी फंडामेंटली उतनी ही स्ट्रांग होती तो ये जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं ना, उनका भी तो आपको पार्टिसिपेशन देखने को मिलता अच्छा खासा, लेकिन वो नहीं है। यहाँ पर रिटेल और अदर की मिलाकर 23.55% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 15.86% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। देखिए ओवरऑल टी टी एम एल को लेकर अगर मैं बात करूँ तो पहले जैसे कि उतना ज़्यादा ये सेफ शेयर नहीं है कि आप एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करके बैठ जाओ। और अभी जिस रेंज में है, जिस प्राइस पर है, मैं मानता हूँ कि प्राइस ही है ये, क्योंकि इम्प्रूवमेंट नहीं है नंबर्स में। और अभी जो तेज़ी आ रही है, हो सकता है कि शायद किसी ने रिकमेंड कर दिया होगा या फिर उसको लेकर कोई खबरें आ गई होगी, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिहाज से अभी मैं देखूँ तो मुझे ये उतना ज़्यादा प्रेफरेबल नहीं लग रहा है। और यही वजह है कि मैं कहूँगा कि भैया अवॉइड करिए, जल्दबाजी मत करना। स्पेसिफिकली 82 83 रुपीज़ के लेवल पर फंस जाओगे वरना। और यही कहूँगा कि कंपनी कोई भी हो, फंडामेंटल्स हमेशा चेक करने चाहिए कि वो कैसी है, ठीक है। क्योंकि अगर आप मैं इसका ग्राफ देखूँ तो भैया लगातार डिक्लाइन वाला मोड है, ठीक है। बड़ी रफ्तार के बाद अगर आप ग्राफ देखो लगातार डिक्लाइन वाला मोड है, बीच बीच में अटेम्प्ट अगर मारा भी है ना तो फिर से गिरा है ये। और जहाँ तक बात हुई टाटा की सुपर ऐप की, तो अभी भी वो स्ट्रगल तो कर रहा है। तो यही कहूँगा मैं आपसे कि भैया जल्दबाजी मत करना यहाँ पर, वरना हो सकता है कि आप एक हाई प्राइस पे अटक जाओ। हाँ, जिनके पास ऑलरेडी है और वो अटके हुए हैं, वो चाहे तो यहाँ से अगर जो तेज़ी आ रही है उसका फ़ायदा उठा कर एग्जिट करना ज़्यादा पसंद रहेगा मेरे हिसाब से। अगर आप चाहे तो पचहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस लगाकर इसको कैरी कर सकते हैं, अगर, अगर आपके पास है तो। फ्रेश बाइंग तो मत ही करना, ठीक है। अगर है तो पचहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस लगा के कैरी करो इसको, और अगर ये जाता है नब्बे सौ की रेंज में, वहाँ से भैया एग्जिट कर लेना। ये मेरा ओपिनियन है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और टाटा टेली सर्विस के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.